आज की वीडियो कोई गेम प्ले वीडियो नहीं होगी दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ अपने दो साल के diploma की कहानी, जो थोड़ी सी इंटरेस्टिंग भी है और खौफनाक भी। तो बिना देरी किए शुरू करते हैं अपनी कहानी। तो कहानी शुरू होती है diploma कॉलेज से, जहाँ पर दो बैचेस थी, एक तो सीनियर्स और दूसरा तो हम जूनियर्स। तो चलिए मैं आपको मेरे क्लासमेट्स से मिलाता हूँ। पहले तो मैं the one and only boy, और बाकी तो हमारे क्लास में तीन दीदियाँ थी, जिनमें से दो तो बड़ी अच्छी थी, स्वीट सी थी, और एक बड़ी लालची थी, बस काम करने के लिए आती थी। और इस कहानी की मेन विलन्स चांडाल तिकड़ी। चांडाल तिकड़ी के बारे में अगर मैं शॉर्ट में कहूँ तो पहली हाइट में छोटी थी, दूसरी उम्र में छोटी थी और तीसरी अक्ल में छोटी थी। तो चलिए ज़रा इन कहानियों के कैरेक्टर्स के नाम चेंज कर देते हैं। जो हाइट में छोटी थी उसका नाम छुटकी रख देते हैं। छुटकी, छोटा भीम वाली चुटकी नहीं, छुटकी छुटकी। और जो उम्र में छोटी थी उसका नाम मिस टेल, क्योंकि इस कहानी की जो मेन विलन है ये उसकी पूंछ बन के हर जगह घूमती रहती थी। वो खाई में भी कूदेगी, ये भी उसके साथ खाई में भी कूदेगी। और इस कहानी की मेन विलन जो अकल में छोटी लेकिन उम्र में मुझसे पूरे चार साल बड़ी, उसका नाम मिस स्केलेटन। अब मिस स्केलेटन इसलिए उसका नाम रखा है क्योंकि उसको देख के ऐसा लगता है कि किसी ने स्केलेटन के ऊपर इंसान की चमड़ी और कपड़े चढ़ा दिए हैं, ऐसा लगता है। अगर किसी स्केलेटन को लो और उसके ऊपर इंसान की चमड़ी और कपड़े पहना दो तो डिट्टो उसी की शक्ल नज़र आएगी तुमको। ऐसी उसकी शरीर यष्टि थी, मतलब उसके शरीर ऐसा था। अब उसका शरीर कैसा भी उसको मेरे को, उससे मेरे को ज़्यादा लेना देना नहीं है, लेकिन मुझे उसके स्वभाव से लेना देना है। इसका शरीर स्केलेटन के जैसा और घमंड पूरे पहलवान से भी ज़्यादा, पहलवान को भी घमंड नहीं होगा जितने उतना इसको घमंड है, इतनी घमंडी लड़की थी ये। अब इस diploma का एक हिस्सा भी होता था जो कि था प्रैक्टिकल्स, जो कि हमें पूरे करके कंप्लीट करके टीचर्स को सबमिट करने होते थे। अब अगर मैं इस diploma के प्रैक्टिकल की बात करूँ जो हमको लिख के देना पड़ता है, वो भाई लगभग एक साल का तीस दर्जन कागज़ मैंने लिख लिया, ऐसा समझ सकते हो तुम, इतना ऐसा पकड़ लो। खैर अब ये इतना सारा प्रैक्टिकल मैं सिर्फ घर पर ही नहीं लिखता था, उधर भी लिखता था। तो उन वहाँ के टीचर्स भी बोलते थे कि भाई अच्छा लड़का है भाई, इधर आके प्रैक्टिकल लिख रहा है खाली टाइम में। और वो बाकी की इतने तीनों लड़कियाँ मेरे पिछले बेंच में बैठकर गप्पे लड़ा रही है, और वो तीनों अपनी अक्ल और वो प्रैक्टिकल का सारा सामान घर पर ही भूल के आती थी। अब ये तीनों लड़कियां प्रैक्टिकल के लिए का कागज़, पेन, पेंसिल, वाइटनर।
सारा का सारा सामान मुझसे लेती थी। अब लेती थी, इससे ना वो छोटी बन गई ना मैं बड़ा, बिल्कुल भी नहीं। अब क्लासमेट मदद तो करनी चाहिए, इसलिए मैं भी मदद कर दिया करता था। अब नेचुरली आप अगर किसी की हेल्प लेते हो तो आप उसको क्या बोलते हो भाई? Thank you very much, तुमने मदद करी। लेकिन ये लड़कियाँ मुझे उल्टा एटीट्यूड दिखाती है, क्या है कोई बड़ा एहसान नहीं करा तूने जो मदद करी, बस मदद ही करी है, ज़्यादा उछल मत। खैर सीनियर्स और टीचर जो उनको अच्छी बात बोलते थे वो तुम सुन के ही अपना मुंह फुला के बैठ जाती थी। अब एक अच्छे क्लासमेट की तरह इनका प्रैक्टिकल्स और बाकी स्कूल का कामकाज में मैं उनकी हेल्प कर दिया करता था। अब इन दो सालों के अंदर अंदर हमने जो है अलग अलग फेस्टिवल्स, अलग अलग कॉम्पिटिशन्स एक साथ में सेलिब्रेट करे। कुछ अच्छे थे, बहुत मतलब बहुत सारे अच्छे थे, बहुत सारी अच्छी यादें बनी। अब मुझे लगा था यार अच्छे बैचमेट्स बन गए होंगे भाई। अब वो मुझे उल्टा सुल्टा तो कुछ उल्टा सीधा कुछ बोलेगी नहीं, अच्छे से बिहेव करेगी, ऐसा मुझे लग रहा था। पर यहीं पर एक ट्विस्ट आता है, लेकिन उसके मन में और कड़वाहट बढ़ती ही जा रही थी। मेरे को समझ में नहीं आ रहा भाई मैंने ऐसा करा क्या जो इसकी मन में इतना कड़वाहट भरी हुई है, इतना मेरे को देख के इतना आग बबूला क्यों होती है। अब यही एक दिन की बात है, मैं जो है बहुत दिनों के बाद कॉलेज में आया था क्योंकि मैं अपने रिलेटिव्स के यहाँ पर एक फ़ंक्शन के लिए गया हुआ था। तो बहुत दिनों के बाद कॉलेज में आया था और उस टाइम पे सर जी ने हमें कुछ प्रैक्टिकल दिया हुआ था। अब मैं तो उस टाइम पे घर पर था नहीं, मेरे पास बुक्स थी नहीं तो जो प्रैक्टिकल कंप्लीट कर सकूँ। ये लोग मुझसे मदद मांग रहे हैं, भाई मुझे इनसे मदद मांगनी चाहिए क्योंकि तुम उधर प्रेजेंट थे, तुम बताओ कि कैसे कंप्लीट करना है। ये मुझसे मदद मांग रहे हैं, मैंने ना कर दी तो पता नहीं पूरी क्लास शायद से मुझसे चिढ़ गई। अब हुआ ये कि दूसरे दिन जो है जब मैं कॉलेज आया तब जो है वो दीदी भी आई हुई थी, ये दो में से एक दीदी, तो उन्होंने बोला कि देखो मैंने एक प्रैक्टिकल तुम्हारे मदद के बगैर कंप्लीट करा। अब ये सुनकर वो मिस स्केलेटन बोली, इसकी मदद की ज़रूरत किसको है, भाड़ में जाइए और इसकी मदद, अबे तेरी मदद की किसी को ज़रूरत नहीं, तेरी इधर किसी को ज़रूरत नहीं, समझा। इतना दो साल मुझसे मदद ली और अब ये मुझे ऐसे सुना रही है। मुझे आया बहुत ज़्यादा तेज़ गुस्सा, लेकिन मैंने अपना गुस्सा शांत करा और ठान लिया इसको सबक सिखाऊंगा, इसको रोस्ट मारूंगा मैं। इसलिए मैंने थोड़ा वेट करा। अब सर आ गए हमारे क्लास में। अब हमारे सर आके हमको पढ़ा रहे थे कि एक टीचर को कैसे होना चाहिए। मैंने बोल दिया सर आप किसको बता रहे हो, इनको कोई स्कूल में चपरासी नहीं रखेगा तो टीचर रखने की बात तो बहुत दूर की है, इनकी चपरासी बनने की औकात नहीं है, आप टीचर की बात कर रहे हो।
अब ये सुनकर वो झगड़ने पे आ गई, ज़ोर ज़ोर से मेरे पे चिल्लाने लग गई। हाँ, ऐसे हाथ वगैरह उंगली दिखा के मन कर रहा था ये गोलमाल वाला गोपाल बन के उसकी उंगली तोड़ डालूं, लेकिन मैंने सोचा कि नहीं जाने दो, थोड़ा गुस्से को काबू किया और हाथ को झटक दिया। उसकी हिम्मत तो देखो, बोतल लेके मुझ पर घुमा रही है वो। मुझे आ गया गुस्सा। अब तो भैया इसके कान के नीचे एक झापड़ मार के इसको समझ में आएगा कि इंसान होता क्या है, किससे कैसे बात करी जाती है। ये लातों के भूत है, बातों से नहीं समझ में आएंगे। तो मैं सीधा उसको मारने के लिए चला गया। मेरे को बस मेरा मोटिव इतना था कि मैं उसके कान के नीचे बस एक फटके फटकार लगा दूं, एक कान के नीचे झापड़ मार सकूं। उसने वो चले गई सीधा अपने दोस्त की गोद में, उस मिस टेल की गोद में चली गई। और उधर बेंच था तो मेरे पैर अटक रहा था, तो मैं इसका गला या फिर हाथ पकड़ के पकड़ के खींचने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ये हाथ में आया नहीं। तो सोचा हाथ पे ही दो चार रेपटे बजा दे तो डर जाएगी। और फिर वो डर के ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लग गए, पूरे स्कूल को आवाज़ मस्त सुनाई दे गई। वो सब लोग उधर चिल्ला रहे, अरे चिन्मय रुक जा, अरे भाई चिन्मय रुक जा, रुक जा। मैं ज़्यादा मेरे को तो मेरा उससे काबू में था, इसलिए वो जब रोने लग गई तो भाई मेरे दिमाग ने मुझे कहा,
फट गई है उसकी, चल नीचे। दीमक है।
तो मैं अपने दिमाग की बात सुन के अपने आप रुक गया। ऐसा नहीं कि मेरे को दो चार लोग आ गए और पीछे खींचने लग गए, बिल्कुल भी नहीं। अब मैं अपने आप रुक गया। अब ये सब कुछ मामला हो गया, टीचर्स भी आके मतलब बाकी के टीचर, मेल टीचर्स ने मेरे को कुछ नहीं बोला। एक फीमेल टीचर थी, वो आई नहीं थी, लेकिन दूसरी जो फीमेल टीचर थी उनको पता नहीं क्यों लड़कियों से ज़्यादा लगाव, आके मुझसे झगड़ने लग गई। और बात सुनो, वो ना प्रिंसिपल थी ना क्लास टीचर, पता नहीं उनको दूसरों के मैटर में घुसने का क्या शौक था, आके मुझसे झगड़ने लग गई। तो मैंने अपना मुंह बंद कर लिया। मैं मेरे को बोला कि उसको सॉरी बोलो,
नहीं।
मैंने सॉरी बोला ही नहीं, भाड़ में जाओ। अब ये मामला शांत हुआ और दस मिनट के बाद शायद उसके दिमाग में आया एक शैतानी आइडिया और उसने निकाला दुनिया का सबसे खतरनाक अस्त्र। यह अस्त्र दुनिया का सबसे खतरनाक अस्त्र है। एक वक्त परमाणु हथियार के बम से बचा जा सकता है, ब्रह्मास्त्र के वार से बचा जा सकता है, लेकिन इसके वार से नहीं बचा जा सकता। आज के ज़माने में बहुत सी लड़कियां इस अस्त्र का इस्तेमाल करती है और इस दिव्यास्त्र का नाम है सिंपथी अस्त्र। तो इस अस्त्र के असर से सबको ये लगने लगता है कि वो लड़की बहुत ही ज़्यादा मासूम है, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा अन्याय अत्याचार हुआ है। अगर आपने एक हल्का सा मार भी दिया तो बहुत ज़ोर से चिल्लाएगी, आ इसने मेरा हाथ तोड़ दिया। और उसने भी वही किया, उस मिस स्केलेटन ने भी वही किया। मैंने उसकी कलाई पे फटके मारे, उसके हाथ, उसके मुंह पे एक फटका, उसको कुछ नहीं लगा, लेकिन फिर भी वो बेहोश हो गई।
वाह, मैंने इतनी ज़ोरदार मुक्का तो नहीं मारा था और ये सब लोग चिल्लाने लग गए, इसने गुस्से में मारा, इसने गुस्से में मारा, घंटा गुस्से में मारा। वो ज्वालामुखी से दो बाल्टी लावा निकलने का मतलब ये नहीं होता है कि ज्वालामुखी फट गया। अब पता नहीं, मैंने तो इसको इतना ज़ोर से मारा भी नहीं। अगर इतना ज़ोर से अगर मैं किसी बच्चे को भी मारूं तो भी वो उछल के मेरे मुंह पे लात मार देगा। इतना हल्का मारा था मैंने और वो फिर भी इतने से बेहोश हो गई। वाह। और एक राज के बाद बताऊँ, उसको पुलिस वाली बनने का है। वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। पुलिस फोर्स में आप जैसे नौसिखियों की और बेवकूफ़ डफरों की बहुत ज़रूरत है। कृपया आप पुलिस भर्ती में भर्ती हो जाए ताकि क्रिमिनल्स की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाए। भाई अगर पता लगाना पड़ेगा, जासूसी करना पड़ेगा कहाँ पर इसकी पोस्टिंग होगी। उधर जिधर पोस्टिंग होगी उधर मस्त अपना धंधा चलेगा। धंधा? कौन सा धंधा? चोरी का धंधा। मैं एक नकली गन लेके जाऊंगा जिससे ज़ोरदार आवाज़ होती हो। मैं चोरी करूंगा, चोरी करके पकड़ने आएंगे, मैं हाँ में चला दूंगा। वो लड़की मस्त बेहोश, सारे के सारे पुलिस वाले उसको उठाने में बिजी और मैं यहाँ पर चोरी करके भागने में बिजी। खैर वहाँ का झगड़ा ख़त्म हो गया। मेरे को स्कूल के स्टाफ रूम में बुलाया और उन मैडम ने, प्रिंसिपल ने ज़्यादा मेरे को कुछ बोला नहीं, लेकिन वो चिल्लाने लग गए, मैडम तेरी हिम्मत कैसे हुई उस लड़की को हाथ लगाने की, उस लड़की को हाथ कैसे लगाया तूने? मतलब भाई हाथ कैसे लगाया का मतलब क्या? वो मेरे को टेढ़ा बोल रही है, मुझ पर बोतल उछाल रही है। नहीं, उसने अपने आत्मरक्षा के लिए बोतल उठाई, घंटा आत्मरक्षा के लिए बोतल उठाई, मेरे मुंह पे बोतल फेंक के मारी। मैं हट गया सही टाइम पे, वरना मेरा मुंह टूट जाता, वो बोतल साइड में गिर के टूट गई। नहीं तेरी गलती है, तूने उसको मारा, तूने उसको क्यों मारा? और उधर मेरी माँ भी बैठी थी, माँ बाद में माँ, मेरी माँ भी आई और उन्होंने बोला, मैं मैंने कहा कि भाई वो उल्टा सीधा बोल रही थी, मेरे को गुस्सा आया, मैंने मार दिया, बस बात ख़त्म। अब उन मैडम ने मुझसे एक सवाल पूछा कि अगर ऐसी तुम्हारी बहन होती तो तुम क्या करते? मैंने भी बड़े शांतिपूर्ण जवाब दिया, अगर मेरी बहन ऐसी होती ना मैडम, मैं अपने हाथों से उसका गला दबा के उसको मार देता। मैडम का मुंह बंद, उधर ही बंद। फिर मेरे को जो है प्रिंसिपल के रूम में बुलाया गया। उन्होंने भाई प्यार से समझाया, उन्होंने ज़्यादा गुस्से में मुझे नहीं समझाया, वो बहुत अच्छे इंसान थे, ज़्यादा वो गुस्से में नहीं समझे। उन्होंने मेरे को समझा, उन्होंने ही बस मेरे को समझा कि मैंने ये क्यों किया। ऐसा कोई उल्टा बोलेगा तो गुस्सा आएगा, साधारण सी बात है, उसमें इतना तो होता ही है। और मैं इतने दो साल का गुस्सा मैंने मन में दबा के बैठा था तो वो एक बार में फट गया, बस, और कुछ नहीं। उन्होंने समझा था, उन्होंने बोला कि कोई नहीं, अब जो हो गया सो हो गया, उसके बारे में मत सोचो, बस अब आगे कुछ ना हो इसलिए बस माफ़ीनामा लिख के दो। मेरा मन तो नहीं था, लेकिन मैंने एक तरफ माँ को देखा, माँ की मासूम शक्ल देख के मैंने माफ़ीनामा लिख दिया, वरना मैं वो माफ़ीनामा उसकी गर्दन तोड़ने के बाद लिखता मैं। इतना मेरा दिमाग सटका हुआ था उस टाइम पे। मन कर रहा था कि एक मशीन गन लूँ और दुनिया की सारी लड़कियों को।
फिर जो है मैंने दो चार दिनों तक, हफ़्ते भर तक मैं कॉलेज में गया ही नहीं। फिर बाद में बारी आती है इंस्पेक्शन की, कॉलेज वालों का इंस्पेक्शन भी लग गया और उनको जो है प्रैक्टिकल लेके एक जगह पे बुलाया गया था। अब उन्होंने प्रैक्टिकल मांगा था, आखिरी समय था, उनको चेक करना था, तो इन लोगों का प्रैक्टिकल आधा अधूरा, मेरा अकेले का प्रैक्टिकल था, इसलिए मुझसे गधा मजदूरी करवाई गई। ऊपर चढ़ के ये प्रैक्टिकल निकाल, ये कर, वो कर, ये प्रैक्टिकल मेरे चिन्मय बेटा मेरे प्रैक्टिकल की फ़ाइल बांधो। उधर से आवाज़ आ रही है, चिन्मय बेटा पहले मेरे प्रैक्टिकल की फ़ाइल बांधो। ये चल क्या रहा है भाई, मैं इधर प्रैक्टिकल पूरा करने की सज़ा भुगत रहा हूँ और वो मस्त उधर प्रैक्टिकल लिख रही है। मैंने अपने मैंने सर के टेबल पर, एक सर जी के टेबल पर अपना प्रैक्टिकल रखा था, वो गायब था। मैंने इधर उधर ढूंढा, मुझे मिला नहीं। फिर मेरे दिमाग की बत्ती जली कि ये कन्फर्म क्लासरूम में होगा, और सोचो वो कहाँ पे था, क्लासरूम क्या ही अंदर था। मतलब क्या हो सकता है, उन्होंने लिया था। अब मुझे लगा वो दीदी ने वगैरह लिया होगा प्रैक्टिकल कंप्लीट करने के लिए, क्योंकि उनका भी इनकम्प्लीट था और उनको भी घर के बहुत काम होते थे। तो मैंने उस बात पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और मैं उनकी मदद करने लग गया। अब जो है हॉस्टल, गर्ल्स हॉस्टल से कुछ फर्नीचर लाना बाकी रह गया था, तो उन्होंने मुझे और वहाँ के एक चपरासी अंकल जी को जो मैं भेजा था, उनसे मेरे रिश्ते बहुत अच्छे थे, वो बहुत अच्छे इंसान थे, वो बहुत अच्छे थे वो। तो मैं उनके साथ चला गया उस गर्ल्स हॉस्टल के अंदर से वो फर्नीचर लाने के लिए। अब उधर चच्चा ने फर्नीचर लेने के लिए गए, उधर कमरा थोड़ा खाली था, वहाँ पर जो है एक छोटा सा कबर्ड था। चच्चा ने जैसे ही कबर्ड खोला, उसके अंदर चूहों का पूरा का पूरा परिवार। अब उनके हाथ में कुछ ज़्यादा था नहीं, डंडा था, तो डंडा लेके उस चूहे के पीछे भाग रहे। भाई मैं उधर मूछ में हंस रहा हूँ कि ये कर क्या रहे हो भाई, ये चल क्या रहा है भाई। उधर पूरा टॉम एंड जेरी वाला सीन याद आ गया मेरे को। मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैं टॉम एंड जेरी देख रहा हूँ, ये चल क्या रहा है भाई। चचा मस्त टॉम बन के उस जेरीज के पीछे भाग रहे। अरे भाई ये पकड़ो, उस चूहे को पकड़ो। <laughs> वो रूम के अंदर इधर उधर भाग रहा है, ये चचा उसके पीछे भाग रहे, क्या चल क्या रहा है इधर। उस लड़की ने इधर उधर आटा, मतलब उस छुटकी ने जो उधर हॉस्टल में रहा करती थी, इधर उधर कबड़ के अंदर आटा गिरा दिया था, जिसकी वजह से उसको खाने के लिए चूहे आ गए और उन चूहों ने उधर ही अपना घर बसा लिया। मतलब इतनी गंदगी करके रखी थी उस लड़की ने। चच्चा इतने साफ सफाई के, मतलब कह सकते हो क्लीनिंग के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव थे चच्चा। चच्चा को ज़रा सी भी गंदगी पसंद नहीं थी। भाई किसी दिन वो लड़की उसके सा, उनके सामने ना आ जाए, झाड़ू लेके उसको साफ कर देंगे वो चच्चा। इतना गुस्सा उनके आंखों में मैंने देखा है भाई, इतना ज़्यादा गुस्सा उनको आया था उस लड़की के ऊपर कि ऐसे गंदगी कौन कर सकता है, कैसे कर सकता है इतनी गंदगी। मेरे दस बीस साल के अनुभव में आज तक किसी ने भी नहीं करी जितनी इतनी जिस जितनी जो है इस लड़की ने करी है। ये लड़की है कि क्या है?
तो अभी जो है हम एक दिन एक दूसरे एग्ज़ाम के लिए स्टेट से बाहर गए थे, दूसरे स्टेट में जाना पड़ गया था क्योंकि उसका एग्ज़ामिनेशन सेंटर बहुत दूर था, बहुत ज़्यादा दूर। तो हम जो है मैं जो है अपने सीनियर्स के साथ गया था। सीनियर्स ने एक गाड़ी बुक करी थी तो मैं ड्राइवर के साइड में बैठा हुआ था। एग्ज़ाम्स हो गई। अब एग्ज़ाम्स होने के बाद हम जब आ रहे थे तब हम आपस में गप्पे लड़ रहे थे, लड़ा रहे थे, तभी वो सीनियर बात करने लगी। वो जो है अपने बैच के बारे में बात कर रहे थे कि कैसे हमारी बैच थी, टीचर्स लड़ते थे हमारी बैच में पढ़ाने के लिए। तब जो है मैंने प्रैक्टिकल की बात छोड़ी कि वो कैसी लड़कियाँ है भाई, मैंने इतनी मदद करी वगैरह, फिर भी इतना ऐसे झगड़ा करने कर दी थी। टीचर से भी ऐसी बात करते थे उन और उन दीदी को, उनमें से एक दीदी को प्रैक्टिकल से याद आया। अब जो है वो उधर ही जाया करती थी, एग्ज़ाम उनकी भी हो गई थी, फिर भी वो कभी कभार टीचर से मिलने आया करती थी। तब उन्होंने देखा कि ये तीन लड़कियाँ चांडाल तिकड़ी मेरे प्रैक्टिकल के साथ कहीं पर जा रही है। उनको क्योंकि प्रैक्टिकल की फ़ाइल के ऊपर जो है बड़े बड़े अक्षरों में नाम लिखा होता है किसका प्रैक्टिकल है, और अक्षर भी उनको पता ही था, मेरा नाम भी उनको पता ही था। तो उन्होंने देखा कि मेरा प्रैक्टिकल लेके जा रही है और कहीं पर जाकर मेरे प्रैक्टिकल के जो है स्क्रीनशॉट्स वगैरह फ़ोटो लेकर खुद कॉपी कर रहे हैं।
शाबाश।
वेरी नाइस, बहुत बढ़िया। एक तो मुझसे झगड़ रहे हो, रानी तेवर है रानियों वाले और काम है चोरों वाले। नाम राजा भोज का और काम या इसे क्या बोलते हैं वो गंगू तेली वाला, गंगू तेली का काम। क्या भाई मेरे को इतना एटीट्यूड दिखा रहे हो और मेरा ही प्रैक्टिकल ये कर रहे हो। मतलब ये तो ऐसी लड़कियाँ जिससे झगड़ेंगी उसका गू तक चाट लेगी, ये उसका पिछवाड़ा तक चाट जाएँगी। ऐसी लड़कियाँ आई है काम अपना मतलब निकालने के लिए। अब मैं, मेरे को पता नहीं, मेरे को इतना तो नहीं पता था, लेकिन भाई मेरा प्रैक्टिकल लेके ये कर रहे। भाई जिस दिन रिजल्ट लेने जाऊंगा उनको पूछूंगा ज़रूर, मेरा प्रैक्टिकल लेके कितने मार्क्स दिए टीचर्स ने तुमको। ऐसा एक ये कस के चाटा ज़रूर मारूंगा मैं उनका, शब्द का चाटा ज़रूर उनको मारूंगा मैं। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। उम्मीद है आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और।
आपसे फिर मुलाकात होगी क्राइम पेट्रोल सतर्क में एक और नए केस के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें और याद रखें, सही वक्त, सही कदम, सतर्क रहें।
We rise up from the dust and claim our throne. We rise up from the dust and claim our throne.